नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे यूट्यूब चैनल reportpanda में। दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि भारत सरकार ने PPF यानी public provident fund scheme 2019 को नोटिफाई कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, बदल गए खाते से जुड़े इन नए नियम। जी हाँ दोस्तों, बदल गए PPF खाते से जुड़े इन नए नियम। अब नए नियमों के तहत PPF scheme 2019 में ppf account को समय से पहले बंद किए जाने, जाने के नियमों में बदलाव हुआ है, जो कि सभी भारतवर्ष के नागरिक को जानना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, अगर आप Post Office या sbi PPF 2020 में निवेश करने के लिए मन बना रहे हैं, तब तो आपके लिए बड़ी खबर है। जी हाँ दोस्तों, PPF यानी public provident fund में अगर आपने भी अपने भविष्य के लिए पैसा लगाया है तो यह खबर आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि सरकार ने PPF खाते से जुड़े कई नियमों को बदल दिया है। PPF 2020 फॉर्म में बदलाव किए गए हैं। इसके अलावा सरकार ने कर्ज के नियमों को भी बदल दिया है। तो दोस्तों, मैं आपको पूरा डिटेल में समझा देता हूँ PPF scheme 2020 new rules and updates. और दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल reportpanda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर ले, ताकि मैं इसी तरह का इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहूँ। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं PPF के नए नियमों में क्या-क्या बदलाव किए गए हैं। पहले मैं आपको बता देता हूँ PPF 2020 फॉर्म में क्या बदलाव हुए हैं। तो PPF खाता खोलने का फॉर्म पहले फॉर्म ए था, अब उसको फॉर्म 1 कर दिया गया। जी हाँ, फॉर्म ए से फॉर्म 1। अब आप फॉर्म 1 से आप खाता खोल सकते हैं नया PPF. योगदान फॉर्म, पहले वाला फॉर्म बी रहेगा। आंशिक निकासी फॉर्म सी से फॉर्म 2 कर दिया गया है। मैच्योरिटी के बाद खाता बंद होना फॉर्म सी से फॉर्म थ्री, थ्री कर दिया गया। PPF लोन फॉर्म डी से फॉर्म 2 कर दिया गया है। एक्सटेंशन फॉर्म, फॉर्म एच से फॉर्म 4 कर दिया गया है। समय से पहले समापन एन ए से फॉर्म 5 कर दिया गया है। नॉमिनेशन फॉर्म ई से फॉर्म 1 कर दिया गया है, जो कि ये सब चीज़ आपको जानना बहुत ज़रूरी है अगर आप 2020 में निवेश करने के लिए मन बना रहे हैं PPF में। तो दूसरा जो नया नियम बदलाव हुआ है, जमा पैसे को जब्त नहीं किया जा सकता। जी हाँ, वित्त मंत्रालय की ओर से जारी नए नोटिफिकेशन के तहत PPF में जमा पैसे को जब्त नहीं किया जा सकता। नई नियमावली का नाम है public provident fund scheme 2019, PPF योजना 2019। इस नियमा, नियमावली के लागू होने के बाद PPF से जुड़ी पिछली सारी नियमावली तत्काल प्रभाव से बेअसर हो गई है। PPF के लिए नए नियम के मुताबिक PPF खाते में पड़ी राशि अब कुर्क नहीं की जा सकती। इस नियम ने PPF के पिछले सभी नियमों की तत्काल प्रभाव से जगह ले ली है। नए नियम के तहत अगर PPF खाताधारकों को कोई कर्ज डिफॉल्ट करता है तो उसके ppf account में जमा रकम को किसी कोर्ट के आदेश के तहत कुर्क नहीं किया जा सकता। जी हाँ, public provident fund scheme 2019 का नया नियम आ गया है।
खाता धारक पर किसी कर्ज या देनदारी की स्थिति में यदि अदालत का कोई भी आदेश होगा तभी पीपीएफ में जमा राशि को जब्त नहीं किया जा सकता। तीसरा नया नियम में बदलाव जो हुआ है, पंद्रह साल के बाद भी आप जमा कर सकते हैं पैसे। नए नियमों में मैच्योरिटी के बाद भी ppf account में पैसे जमा करने सकने का प्रावधान है। जिस साल पीपीएफ का अकाउंट खुलता है उस साल की समाप्ति के बाद पंद्रह साल पूरे होने पर खाताधारक खाताधारक अपने खाते का विस्तार कर सकता है और उसमें पाँच साल की अवधि के लिए और पैसे जमा कर सकते हैं। चौथा, पीपीएफ नए नियमों के तहत अब ppf account को पाँच वित्तीय वर्ष के पूरा होने के बाद समय से पहले बंद करने की अनुमति है। मतलब कि अगर आपने दो हज़ार दो हज़ार चौदह पंद्रह में ppf account खोला था तो आप सिर्फ पाँच साल के बाद यानी एक अप्रैल 2020 के बाद आप इसे निकाल सकते हैं पैसा। कर्ज पर ब्याज घटा दिया गया है। अगर आपने पीपीएफ खाते के बदले कर्ज लिया है तो पीपीएफ योजना उन्नीस सौ अड़सठ के तहत पहले पीपीएफ ब्याज दर दो परसेंट दो परसेंट प्रति वर्ष की दर से निर्धारित था। मसलन यदि पीपीएफ ब्याज दर आठ परसेंट था तो आपको दस परसेंट की ब्याज दर का भुगतान करना होता था। अब पीपीएफ योजना 2019 से इस दर को एक परसेंट तक घटा दिया गया। इसलिए अगर पीपीएफ ब्याज दर आठ परसेंट है तो अब आपको लोन लेने पर नौ परसेंट की दर से भुगतान करना होगा। और मैं पीपीएफ के फ़ायदे बताता हूँ कि पीपीएफ में हर साल कम से कम पाँच सौ रुपये तक का निवेश करना पड़ता है और इससे आप प्रत्येक वित्त वर्ष में डेढ़ लाख रुपए तक के निवेश कर सकते हैं मैक्सिमम। पीपीएफ में इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन एट्टी सी के तहत लागू होने वाले लायक लिमिट के आधार पर टैक्स बेनिफिट मिलता है। सबसे अच्छी बात यह है कि इन्वेस्टमेंट अमाउंट, इंटरेस्ट और मैच्योरिटी अमाउंट सब पर इनकम टैक्स माफ़ होता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आज की जानकारी आपके लिए वैल्यूएबल होगी। तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के बीच और ppf new rules 2020 से जुड़ी कुछ डाउट्स है तो आप मुझे नीचे कमेंट में लिखकर आप पूछ सकते हैं। और दोस्तों मेरे चैनल reportpanda को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.